हेलो नमस्ते, welcome to ETC online. आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Class 9th का chapter reach for the top का second part, that is Maria Sharapova. So चलिए बिना देरी के हम लोग करते हैं चैप्टर का line by line explanation start. So chapter की स्टार्टिंग होती है जिसमें हम लोग चैप्टर पढ़ने से पहले देख लेते हैं। ये चैप्टर है एक रशियन गर्ल के बारे में जिसका नाम है Maria Sharapova, जो कि विमेंस टेनिस के समिट पे पहुंच जाती है। समिट मीन्स शिखर या चोटी पे पहुंच जाती है सिर्फ 18 इयर्स की एज में। मतलब जब ये 18 इयर्स की थी तभी इसने विमेंस टेनिस के टॉप को अचीव कर लिया था। अब जब हम लोग उसके बारे में पढ़ रहे हैं तो देखते हैं कंपैरिजन संतोष यादव और इसमें, क्योंकि फर्स्ट जो पार्ट था इस वाले चैप्टर का वो संतोष यादव के बारे में था। तो चलिए आगे स्टार्ट करते हैं चैप्टर का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। और यहाँ पे मैंने बहुत सारे हार्ड वर्ड्स भी लिख रखे हैं। सो Maria Sharapova के बारे में कुछ सूदिंग है, डिसआर्मिंग मीन्स होता है फ्रेंडली। Maria Sharapova के बारे में कुछ ऐसा है जो फ्रेंडली है, कुछ ऐसा है जो उनकी रेडी स्माइल और ग्लैमरस अटायर से एकदम डिफरेंट है। ऑड्स मीन्स होता है डिफरेंट, मतलब Maria Sharapova जिनके पास रेडी स्माइल है और ग्लैमरस कपड़े पहनती है, अटायर मीन्स होता है पहनावा, तो उनका जो ग्लैमरस अटायर है उससे कुछ डिफरेंट है। और यही जो डिफरेंट चीज़ उनके अंदर है इसने उनको ऊपर उठाया मंडे 22 अगस्त 2005 में वर्ल्ड की नंबर 1 पोजीशन तक विमेंस टेनिस में। मतलब ये जो कुछ डिफरेंट उनके अंदर है उसी की वजह से विमेंस टेनिस में मंडे 22 अगस्त 2005 पे वो टॉप पे पहुंची। और ये सब कुछ बस पलक झपकते हो गया, इन नो टाइम, मतलब थोड़े टाइम में हो गया। पॉइज्ड मतलब होता है रुका हुआ। सो ये अपने ईयर से काफ़ी ज़्यादा आगे, ये जो साइबेरियन बॉर्न टीनेजर गर्ल थी, इसको सिर्फ 4 साल लगे एक प्रोफेशनल के रूप में इस पिनेकल तक पहुंचने में। पिनेकल मीन्स चोटी या शिखर होता है। मतलब ये जो लड़की जो अपनी एज से काफ़ी ज़्यादा बड़ी लगती थी, मतलब इसमें काफ़ी ज़्यादा बड़ी कैसे लगती थी, टैलेंट था। इस एज के जितनी भी बच्चियाँ होती हैं उनमें ये टैलेंट नहीं होता। इसको सिर्फ 4 साल लगे थे इस लेवल तक पहुंचने में, इस टॉप तक पहुंचने में। और ये देखिए यहाँ पे ये ट्रॉफी भी दिखा रखी है, Maria Sharapova की इमेज भी है। हालांकि इनका जो रैपिड एसेंट था, एसेंट मीन्स होता है चढ़ाई, मतलब ये इतनी ज़्यादा स्पीड से ग्रो कर रही थी। यहाँ पे एसेंट को हम लोग ग्रोथ मानेंगे। ये इतनी ज़्यादा स्पीड से ग्रोथ कर रही थी, ग्रो कर रही थी फियर्सली कंपेटिटिव वर्ल्ड में। फियर्सली मीन्स इंटेंस, यानी ज़बरदस्त कंपेटिटिव वर्ल्ड में ये जितनी ज़्यादा स्पीड से ग्रोथ कर रही थी, ये ग्रोथ इनकी स्टार्ट हुई थी 9 साल पहले। और काफ़ी लेवल के सेक्रीफाइस भी इन्होंने किए थे जो बहुत कम बच्चे ही तैयार होते हैं सहन करने के लिए। एंड्योर मीन्स होता है सहन करना, मतलब इन्होंने ऐसे सेक्रीफाइस किए थे जो बहुत कम बच्चे कर पाते हैं।
छोटी जो Maria Sharapova थी, मतलब जब ये छोटी बच्ची थी तो उन्होंने अपना टेंथ बर्थडे भी सेलिब्रेट नहीं किया था और तभी इन्हें यूनाइटेड स्टेट्स ट्रेन में भेज दिया गया था। पैक ऑफ मीन्स भेजना, सेंड करना, मतलब टेंथ बर्थडे आने से पहले, यानी जब ये नौ साल की थी तो ही इन्हें यूनाइटेड स्टेट्स भेज दिया गया था। इनकी ये जो ट्रिप थी जिसमें फ्लोरिडा जा रही थी अपने फादर यूरी के साथ में, इस ट्रिप की वजह से ये पाथ टू सक्सेस और स्टारडम की तरफ चली गई। पाथ मीन्स रास्ते, यानी ये जो ट्रिप थी फ्लोरिडा जाने वाली जिसमें अपने फादर के साथ थी, इसी ट्रिप, ये ट्रिप ही इनको लेकर गई सक्सेस और स्टारडम के रास्ते पर। लेकिन ये इतना ज़्यादा इजी नहीं था, इसमें शामिल था अपनी मदर, इनकी मदर जिनका नाम था येलेना, इसमें शामिल था इनकी मदर येलेना से दो साल का हार्ट रेंचिंग सेपरेशन, मतलब दो साल तक ये अपनी मदर से दूर रही थी। हार्ट रेंचिंग मतलब दिल चीर देने वाला सेपरेशन, क्योंकि ये नौ साल की छोटी बच्ची है और वो दो साल तक अपनी मदर से नहीं मिल पा रही है, तो ये कितना ज़्यादा सैड था ऑब्वियसली। लेटर मीन्स होता है बाद वाला, और इनकी जो मदर थी वो मजबूर थी बेचारी साइबेरिया में रुकने के लिए, क्योंकि वीज़ा में कुछ रेस्ट्रिक्शंस आ गए थे। ये जो नाइन ईयर ओल्ड गर्ल थी यानी Maria Sharapova, इसने ऑलरेडी एक इंपॉर्टेंट लेसन ऑफ लाइफ सीख लिया था। इंपॉर्टेंट लेसन मतलब सबक सीख लिया था अपनी लाइफ का, क्या कि टेनिस एक्सेलेंस किसी प्राइस पे मिलेगा, मतलब टेनिस एक्सेलेंस एक कीमत पे मिलेगा, उसके लिए एक कीमत चुकानी पड़ेगी। और ये बोलती है मैं वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अकेले रहा करती थी। Maria Sharapova रिकॉल करते हुए बोलती है, याद करते हुए बोलती है, और मैं अपनी मदर को बहुत बुरी तरह से मिस किया करती थी। टेरिबली मतलब बहुत बुरी तरह से। मेरे फादर जितना ज़्यादा हो सकते थे उतने ज़्यादा काम किया करते थे ताकि मेरी टेनिस ट्रेनिंग चल सके, मतलब ओवर टाइम भी किया करते थे। इसलिए पापा से भी मैं नहीं मिल पाती थी, पापा भी मुझसे नहीं मिल पाते थे, क्योंकि मैं उस समय बहुत ज़्यादा छोटी थी। इसलिए मैं बेड पे चली जाती थी आठ बजे, यानी सोने के लिए आठ बजे चली जाती थी। दूसरे जो टेनिस स्टूडेंट्स थे, प्यूपल्स मीन्स स्टूडेंट्स होता है, वो रात में थोड़ा लेट आया करते थे और वो लोग आते थे इलेवन पी एम पे, ग्यारह बजे आते थे और आके मुझे जगा दिया करते थे और मुझे ऑर्डर दिया करते थे अपने रूम को साफ सुथरा करने के लिए। टाइडी अप मीन्स भी साफ सुथरा होता है। लेकिन इन सारी चीज़ों से मैं कभी डिप्रेस नहीं होती थी, मैं कभी परेशान नहीं होती थी। इनफैक्ट मैं और भी ज़्यादा डिटरमाइन हो जाया करती थी, दृढ़ निश्चय हो जाया करती थी और मेंटली टफ हो जाती थी, क्योंकि मैं सीख रही थी, मैं सीख चुकी थी कि कैसे मुझे अपनी आप की देखभाल करनी है। मैंने हार मानने के बारे में तो कभी सोचा भी नहीं। क्विटिंग मीन्स होता है हार मानना। हार मानने के बारे में मैंने कभी सोचा भी नहीं, क्योंकि मुझे पता था कि मुझे क्या चाहिए था। जब आप ज़मीन से उठकर आते हो, देखिए ये एक इंपॉर्टेंट फ्रेज है, when you come from nothing means ज़मीन से उठना। जब आप ज़मीन से उठते हो और आपके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है, तो इससे आपके अंदर एक भूख पैदा होती है, एक डिटर्मिनेशन पैदा होता है, दृढ़ निश्चय इससे आपके अंदर पैदा होता है।
और वैसे भी मैं और ज़्यादा अपमान सहन कर सकती थी। ह्यूमिलेशन मतलब इंसल्ट ही होता है, इंसल्ट या अपमान मैं सहन कर सकती थी अपने ड्रीम को और ज़्यादा स्पीड से परस्यू करने के लिए। परस्यू मतलब होता है कंटिन्यू रखना, और पुट अप विद मीन्स होता है टॉलरेट करना। मतलब जितना मेरी बेइज्जती की जाती थी, अपमान किया जाता था दूसरे बच्चों के द्वारा जो मुझसे ज़्यादा बड़े थे, उससे भी ज़्यादा मैं ह्यूमिलेशन सहन कर सकती थी अपने ड्रीम को कंटिन्यू रखने के लिए। ये जो टफनेस है मारिया में आज भी हमें दिखाई देती है, Maria Sharapova में, और ये उनकी की है, की मीन्स मंत्रा है, ये उनका फॉर्मूला है जिससे वो विमेन सिंगल का क्राउन लेकर आई विंबलडन में 2004 में। बैगिंग मीन्स होता है गैदर करना, और ये उनका मंत्र है, ये उनका फॉर्मूला है जिससे विंबलडन में 2004 में विमेन सिंगल का वो क्राउन लेकर आई। और आगे आने वाला ईयर में यानी नेक्स्ट ईयर में उनकी मिटियोरिक राइज हुई वर्ल्ड नंबर वन स्पॉट पे, मतलब वर्ल्ड नंबर वन पोजीशन पे पहुंच पाई। मिटियोरिक राइज मीन्स स्पीड में वो राइज कर पाई, स्पीड में वो चढ़ पाई। Maria Sharapova की जो जर्नी है जो स्टार्ट होती है फ्रोजन प्लेन्स ऑफ साइबेरिया से। साइबेरिया की ज-, साइबेरिया जो होती है वहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फबारी होती है, तो इसलिए फ्रोजन प्लेन बोला गया है। तो इनकी जो जर्नी है सक्सेस की या स्टारडम की, इनकी जो जर्नी है जो frozen plains of Siberia, Siberia के फ्रोजन प्लेन्स से स्टार्ट होती है, कहाँ तक जाती है? विमेंस टेनिस के समिट तक। इसने बहुत सारे टेनिस फैंस के दिल को छू लिया। और ये जो यंगस्टर भी है, यानी ये जो लड़की है Maria Sharapova, इनके मन में किसी तरह के सेंटिमेंट दिखाई नहीं देते, मतलब इमोशंस दिखाई नहीं देते। इमोशंस का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल भी इमोशंस नहीं, इमोशंस का मतलब कि ये ज़्यादा इमोशनल नहीं होती, मतलब ये ज़्यादा चीज़ों को अपने दिल से लगाती नहीं है। जब आप इनसे बात करते हो इनके एम्बिशन के बारे में, तो आपको इनके अंदर एकदम स्ट्रेट लुक और स्ट्रेट आंसर दिखाई देता है। जब भी आप इनसे पूछते हो इनके एम्बिशन के बारे में, और इससे ये बात एकदम क्लियर हो जाती है कि जो कुछ इन्होंने सेक्रीफाइस किया था वो सारी चीज़ें इनके लिए वर्दी थी, मतलब सारी चीज़ें इनके लिए योग्य थी। वो सेक्रीफाइस आज इनको फल दे रहे हैं। और ये बोलती है मैं बहुत ही ज़्यादा कंपेटिटिव हूँ और मैं हार्ड वर्क करती हूँ, जो कुछ भी मैं करती हूँ उसमें, मतलब जो कुछ भी मुझे करना है उसमें एकदम अपनी जी जान में लगा देती हूँ। ये मेरी जॉब है और यही मेरा सक्सेस का मंत्रा है, यही मेरा सक्सेस का फार्मूला है। हालांकि जो Maria Sharapova है वो एकदम क्लियर अमेरिकन एक्सेंट प्रोनाउंस करती है। प्रोनाउंस मतलब होता है क्लियर, मतलब एकदम क्लियरली अमेरिकन एक्सेंट में बोलती है, लेकिन प्राउडली वो शो भी करती है रशियन नेशनैलिटी को। परेड का मीन्स होता है शो करना, जैसे होता है ना कि जब भी फिफ्टींथ ऑफ अगस्त या फिर ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी आती है तो परेड करते हैं सोल्जर्स, मीन्स प्रदर्शन करना, उसे परेड बोलते हैं। Maria Sharapova अमेरिकन एक्सेंट भी बोलती है और साथ ही साथ रशियन नेशनलिटी भी शो करती है। सारे डाउट्स क्लियर करते हुए ये बोलती है हालांकि मैं एक रशियन हूँ, लेकिन ये बात भी सच है कि यूएस मेरी लाइफ का एक बहुत बड़ा पार्ट है। मेरे पास रशियन सिटीजनशिप भी है और मेरा ब्लड भी, मेरा खून भी टोटली रशियन है, और मैं तो ओलंपिक्स में भी Russia को रिप्रेजेंट करना चाहती हूँ अगर वो लोग चाहें तो, मतलब अगर Russia चाहे तो ओलंपिक्स में भी मैं उन्हें रिप्रेजेंट कर सकती हूँ।
दूसरे टीनेज सेंसेशन की तरह, मतलब जैसे टीनेजर गर्ल्स में या टीनेजर जो भी होते हैं उनमें जितनी भी सेंसेशंस होती है, Maria Sharapova में भी बहुत सारी वो सेंसेशन है, संवेदना है, जैसे फैशन, सिंगिंग, डांसिंग, ये सारी उनकी हॉबीज़ के रूप में हम लोग लिस्ट कर सकते हैं। उनको आर्थर कॉनन डॉयल की नॉवेल्स पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद है। साथ ही साथ उनका जो शौक़ है, फॉन्डनेस मीन्स होता है शौक़, उनका जो शौक़ है सोफिस्टिकेटेड इवनिंग गाउन के लिए, सोफिस्टिकेटेड मतलब होता है सुंदर, सुंदर इवनिंग गाउन के लिए, ये उनके पैनकेक, अ, जिस पे चॉकलेट स्प्रेड होती है और फिजी ऑरेंज ड्रिंक, ऑरेंज ड्रिंक के लव के साथ में एकदम मैच नहीं करता। ऑड्स मीन्स होता है बिल्कुल मैच नहीं करना, कॉन्ट्रास्ट करना। मतलब एक तरफ तो इन्हें पसंद है पैनकेक जिस पे चॉकलेट फैली हुई हो और उसके साथ में फिजी ड्रिंक, फिजी ड्रिंक मतलब जिसमें गैस वगैरह होती है, जिसमें फिज होता है, झाग वगैरह जिसमें होते हैं, और उसके साथ में इवनिंग गाउन भी इन्हें पसंद है। तो ये दोनों चीज़ें बिल्कुल भी मैच नहीं करती। Maria Sharapova पिजन होल्ड नहीं है। पिजन होल्ड मतलब होता है कैटेगराइज, मतलब हम किसी कैटेगरी में नहीं रख सकते। इनका जो टैलेंट है और इनकी जो अनवेवरिंग डिज़ायर है, अनवेवरिंग मतलब होता है एकदम पक्की, यानी कंफर्म्ड जो डिज़ायर है सक्सीड के लिए, मीन्स सक्सेस के लिए, सफलता के लिए, और जिसमें ये हमेशा रेडी रहती है किसी भी चीज़ को सेक्रीफाइस करने के लिए। इसी वजह से ये टैलेंट ही इनको टॉप ऑफ द वर्ल्ड लेकर आया है। मतलब इनका ये जो टैलेंट और इनकी जो अनवेवरिंग डिज़ायर है, यही इन्हें टॉप ऑफ द वर्ल्ड लेकर आया है, यही इन्हें दुनिया की इस ऊंचाई पे लेकर आया है। बहुत सारे लोग तो इस बात पे गुस्सा भी होता है। ग्रज मीन्स होता है जेलस फील करना। जेलस भी फील करते हैं कि अब जो कमाई वो काट रही है। रीपिंग मतलब होता है फसल काटना, मतलब जो रिचेज उनको मिल रहे हैं tennis की वजह से। जैसे होता है ना कि जब कोई सेलिब्रिटी बन जाता है तो उसे अलग-अलग ऑफर्स आने लग जाते हैं, एड वगैरह के आने लग जाते हैं, या फिर अगर वो पोस्ट करता है तो उसके भी पैसे मिलते हैं। तो जो ये पैसे कमा रही है उससे बहुत कम लोग ही जेलस फील करते होंगे। और इस बारे में जब इनसे पूछा जाता है इनके मॉनेटरी गेन्स के बारे में जो ये tennis से कमाती है, तो ये बोलती है ऑफकोर्स मनी तो एक मोटिवेशन होता ही है, क्योंकि यार आप किसी भी प्रोफेशन में हो तो पैसा तो वहाँ पे आप लोगों के लिए एक मोटिवेशन का काम करेगा ही। Tennis एक बिजनेस है, साथ ही साथ एक स्पोर्ट भी है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात वर्ल्ड में नंबर वन बनना था। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि tennis को मैंने एक स्पोर्ट या फिर एक बिजनेस के रूप में ज्वाइन किया था। इनफैक्ट tennis को मैंने क्यों ज्वाइन किया था? क्योंकि मुझे वर्ल्ड में नंबर वन पोजीशन पे आना था, और बस यही मेरा सपना मुझे हमेशा आगे बढ़ते रहने में हेल्प करता है। केप्ट मी गोइंग मीन्स आगे बढ़ते रहना, और मेरा यही ड्रीम था जिसकी वजह से मैं हमेशा आगे बढ़ती रही। और इसी के साथ ही चैप्टर यहीं पे एंड हो जाता है। I hope line by line explanation समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स बना रखा है, उसमें आप लोग अपने कमेंट्स ड्रॉप कर सकते हैं। ट्राई करूंगा जल्द से जल्द आंसर करने की। इसी तरह के और मज़ेदार वीडियो के लिए बने रहिए ETC Online के साथ। और हाँ, चैप्टर्स की पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल से भी मिल जाएगी। Instagram पे आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं, वहाँ पे आप लोग कुछ भी कमेंट वगैरह आपको जो करने हैं डीएम आप मुझे कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं और किसी मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए have a good day, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।